नमस्कार, मैं दीपाली आप सभी का स्वागत दीपाली एस्ट्रो में करती हूँ और देखते हैं आज का दिन यानी कि 15 अक्टूबर 2023 कैसा जाने वाला है। चलिए बात करते हैं मेष राशि वालों के लिए। मेष राशि वालों, अगर आज के दिन की मैं बात करूँ तो सामान्यतः जाएगा आज का दिन, कुछ खास उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिलेगा। साथ ही साथ आज के दिन आप अपने लिए कुछ ना कुछ प्लान कर सकते हैं, एग्जीक्यूट करने की भी कोशिश कर सकते हैं। ख़ास तौर पे अगर ये प्लान या ये आपका जो आप सोच विचार कर रहे हैं आपके फिनेंशियल स्टेबिलिटी से मतलब रखता हुआ कोई भी विचार है, कोई भी तथ्य है, कोई भी फैक्ट है या कोई भी आपका थॉट प्रोसेस है, अगर आज के दिन आप उस पर स्थिरता के साथ काम करेंगे तो आपको शुभता या शुभ संकेत बहुत जल्दी देखने को मिल सकती है। पारिवारिक स्थिरता बनी रहेगी, मन शांत रहेगा। बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए। सिचुएशंस आपके लिए कंट्रोलिंग एस्पेक्ट को छूती हुई नजर आएंगी, मन आपका शांत रहेगा। अपने लिए और अपने परिवार के लिए कुछ नए डिसीजंस ले पाएंगे। आपके लिए ट्रैवलिंग इंडिकेटिव है जो आपके स्ट्रेस लेवल्स को बैलेंस करती हुई जाएगी। साथ ही साथ आज के दिन आपको अनएक्सपेक्टेड गुड न्यूज़ मिल सकती है प्रोफेशनली या फाइनेंशियल अपलिफ्टमेंट के संदर्भ में। निजी व्यवसाय या विस्तार के बारे में जो लोग सोच रहे हैं, जिनका निजी व्यवसाय है और विस्तार के बारे में सोच रहे हैं, उनके लिए आज के दिन अवसर आ सकते हैं, किसी महत्वपूर्ण व्यक्ति विशेष से मुलाकात हो सकती है। बात करते हैं मिथुन राशि वालों के लिए। सामान्यतः आपके लिए परिस्थितियां रहेंगी, कुछ खास उतार चढ़ाव चीज़ों में देखने को नहीं मिलेगा। मन आपका शांत रहेगा, विचारधाराएं प्रबलतम तरीके से आगे बढ़ती हुई नजर आएंगी, लोग आपके काम की तारीफ करेंगे। साथ ही साथ आज के दिन आप अपने और अपने परिवार के लिए कुछ ना कुछ नई चीज़ों को देख पाएंगे, प्लान कर पाएंगे, एग्जीक्यूट कर पाएंगे। जो लोग प्रीमाइसेस, होम या कुछ ना कुछ प्रॉपर्टी होम चेंज करने के लिए, घर चेंज करने के लिए विचाररत थे, सोच विचार कर रहे थे या प्रॉपर्टी बाय करने के इच्छुक थे, उनके लिए आज के दिन ऑप्शंस आते हुए नजर आएंगे। साथ ही साथ अब्रॉड सेटलमेंट की भी सिचुएशंस आपके लिए क्लियर होती हुई नजर आएंगी। बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए। कर्क राशि वालों, आज का दिन खासतौर पे सेकंड हाफ का दिन आपको स्वास्थ्य संबंधी चिंताओं को आपके लिए बढ़ा सकता है, तो अपने स्वास्थ्य के प्रति आपको थोड़ा सा संवेदनशील रहने की ज़रूरत है। मन आपका शांत रहेगा, विचारधाराएं प्रबल रहेंगी। साथ ही साथ आज के दिन आपको एक काम करने की ज़रूरत है, आप किसी व्यक्ति विशेष से आपके जीवन में चल रही कोई इमोशनल प्रॉब्लम आज के दिन आप डिस्कस कर सकते हैं। ये व्यक्ति विशेष आपका गुरु हो सकता है या आपके परिवार का कोई निकटतम सदस्य भी हो सकता है। बात करते हैं सिंह राशि वालों के लिए। सिंह राशि वालों, आपके लिए शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करना इस समय प्रभावशाली या लाभदायक सिद्ध हो सकता है। साथ ही साथ आज के दिन आपको निवेश संबंधी एस्पेक्ट्स को सोच के समझ चलने की ज़रूरत है। प्रॉपर्टी इन्वेस्टमेंट में भी आज के दिन आपको प्रॉफिटेबल सिचुएशन देखने को मिल सकती है। जो लोग नए वाहन खरीदने के इच्छुक थे या बहुत समय से प्लान कर रहे थे, अब उनके लिए वो परिस्थिति सामान्यता होती हुई नजर आ रही है। लगभग आज के दिन आप सभी उन सभी तथ्यों को विचार पाएंगे, उन पे काम कर पाएंगे जो इतने दिनों से आप सोच रहे थे और आप उनको नहीं एग्जीक्यूट कर पा रहे थे। आज के दिन आप अपने ऊपर भी काम कर सकते हैं। आपके लिए कुछ ना कुछ समय ज़रूर निकल कर आपको आज के दिन जब अगर आप अपने ऊपर समय निकालेंगे, अपने ऊपर समय बिताएंगे तो, तो देखेंगे कि आपके लिए पॉजिटिविटी बन रही है। बात करते हैं कन्या राशि वालों के लिए। कन्या राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए पॉजिटिविटी से भरा हो सकता है। आज का दिन सामान्यतः जाएगा, प्रोफेशनली कुछ खास उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिलेगा। जैसे सिचुएशंस चल रही हैं चलती रहेंगी, परिवार की स्थिति भी सामान्य रहेगी, लेकिन आपके आत्मविश्वास में आज के दिन वृद्धि होगी, पराक्रम में भी वृद्धि होगी। कुछ ना कुछ नया करने की कोशिश तो करेंगे और उसकी तरफ आप बढ़ेंगे भी, अग्रसर भी होंगे। साथ ही साथ आपको कहीं से एक महत्वपूर्ण हेल्प भी मिलती हुई नजर आ सकती है और अगर आप उसको लेंगे तो आप देखेंगे कि आपके लिए पॉजिटिविटी इंडिकेटिव है। बात करते हैं तुला राशि वालों के लिए। तुला राशि वालों, इतने समय से आप अपने कार्य क्षेत्र में जो उपलब्धि प्राप्त करने की कोशिश कर रहे थे, जिस तरह से आप काम करते हैं, जिस लगन और निष्ठा के साथ आप लगे रहते हैं, और जब आप उसका ड्यू क्रेडिट एक्सपेक्ट कर रहे थे और अगर उसमें लास्ट मिनट में कोई ना कोई नेगेटिविटी आ रही है या विचाराधीन है कुछ मामले जहाँ पर आपको लगता है कि चाहे आपका प्रमोशन ड्यू हो, कुछ नया प्रोफाइल अपलिफ्टमेंट ड्यू हो और उसमें लास्ट मिनट में कोई टेंशन हो रही थी पिछले इतने महीनों से या सालों से, तो अब उसमें पॉजिटिविटी आपको देखने को मिलेगी। कहने का मतलब ये है कि उच्च अधिकारियों की गुड बुक्स में भी अब आप रहेंगे, उनकी तरफ से आपको प्रोत्साहन भी मिलेगा, आपके पराक्रम में भी वृद्धि होते हुए आज के दिन आप देखेंगे। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। लंबे समय से चल रहा पारिवारिक ऋण अब खत्म होता हुआ नजर आएगा, लोग आपके काम की तारीफ भी करेंगे। साथ ही साथ आज के दिन अगर आप कुछ तथ्यों को इग्नोर करके अपने हेल्थ पे ध्यान देंगे, यानी कि ओवर थिंकिंग को अवॉइड करने की कोशिश करनी है। अगर आप ओवर थिंकिंग को अवॉइड करके फिनेंशियली कैसे अपलिफ्ट हों इस पर फोकस करेंगे और अपनी हेल्थ पे फोकस करेंगे तो आज का दिन आपके लिए पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन का माना जा सकता है। बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। धनु राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए पॉजिटिविटी ला सकता है। मन को शांत रखिए, आगे बढ़ते चलिए, आपको सब तरफ से अपनी चीज़ों में शुभता शुभ संकेत देखने को मिलेगा। लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक ऋण जो है या विवाद है वो अब साझा होता हुआ नजर आएगा या फैसला आपके पक्ष में हो सकता है या नेगोशिएट करने की सिचुएशंस आपके फेवर में आएंगी। बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए। मकर राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए बिल्कुल ठीक है, पॉजिटिविटी से भरा है। मन आपका शांत रहेगा, लोग आपके काम की तारीफ करेंगे, सामान्यतः परिस्थिति चलेगी, कुछ खास उतार चढ़ाव चीज़ों में देखने को नहीं मिलेगा। साथ ही साथ आज के दिन संतान पक्ष की तरफ से भी आपको कोई ना कोई अच्छी खबर सुनने को मिल सकती है। परिवार के साथ बिताया गया समय आज के दिन आपको रेजुमिनेट करके जाएगा। बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए।
kumbh rashi वालों, आज के दिन खासतौर पर सेकेंड हाफ के दौरान आपको अपने स्वास्थ्य के प्रति थोड़ा सा संवेदनशील रहने की कोशिश करनी चाहिए। बीपी संबंधित अगर आपको कोई एलिमेंट है, कोई बीमारी है तो उस पर आपको आज के दिन ध्यान देना चाहिए। साथ ही साथ आज के दिन लाइफस्टाइल को इम्प्रूव कैसे करें, थोड़ा सा एक्टिव कैसे होएं, अपनी चीज़ों को किस तरह से मोल्ड करके डिज़ायर्ड सिचुएशन को क्रिएट करें, इस पे आज के दिन आपको थोड़ा सा कंस्ट्रक्टिव थिंकिंग करने की ज़रूरत है। साथ ही साथ आज के दिन परिवार का सपोर्ट भी आपको भरपूर मिलेगा। बात करते हैं मीन राशि वालों के लिए। सामान्यतः परिस्थिति चलेगी मीन राशि वालों, कुछ खास नेगेटिविटी या पॉजिटिविटी देखने को नहीं मिलेगी, जैसे चल रहा है वैसे ही चलेगा। प्रोफेशनली भी कुछ खास हो सकता है दिन ना जाए। सेकेंड हाफ के दौरान थोड़ा सा मोनोटनस आपको लग सकता है, लेकिन उसमें कोई नेगेटिविटी इसलिए नहीं है क्योंकि आपको थोड़ा सा टाइम सेकेंड हाफ के एंड के दौरान मिल जाएगा, यानी कि लेट इवनिंग या नाइट के समय मिल जाएगा, जहां पर आप अपने जीवन में चल रही तमाम कुछ घटनाएं हैं, कोई प्रॉब्लम्स हैं, कोई सिचुएशंस हैं, कुछ अवस्था है, उस पर आप विचार विमर्श कर सकते हैं किसी ऐसे व्यक्ति विशेष से जो आपको एक विशेष टिप्पणी या राय दे सकता है। उसके द्वारा दिए गए बहुमूल्य वचन या कुछ राय आपके लिए परिस्थितियों को और ज़्यादा पॉजिटिव करके जा सकते हैं। इसी के साथ मुझे आज्ञा दीजिए, मैं कल फिर हाजिर रहूँगी। नमस्कार।